सभी आंगनबाड़ी सेविका सहायिका मिनी बहनों का अपने all India anganwadi news channel की आज शाम सात बजे की सच्ची खबरों में स्वागत है। भाइयों बहनों, आपको अवगत कराना चाहेंगे कि उत्तर प्रदेश में योगी कैबिनेट से एक निर्णय पास हो चुका है, जिसके बारे में सुबह मैंने बात आप सबसे किया था। उस समय ये कंफर्म नहीं था कि मंगलवार को इसकी स्वीकृति मिली कि नहीं मिली, लेकिन अब आपको अवगत कराना चाहेंगे कि उस बात की स्वीकृति मिल गई है जो प्रस्ताव मंत्रिपरिषद में पोषाहार वितरण में बदलाव को लेकर के ई पास मशीनों की स्थापना और संचालन से जुड़ा हुआ था, वो निर्णय ले लिया गया है। अब इस निर्णय के बाद से उत्तर प्रदेश में काफ़ी हलचल मचेगी आंगनबाड़ी केंद्रों में पोषाहार के वितरण में। कार्यकर्ताओं बहनों को थोड़ा बहुत मुसीबतों का सामना भी करना पड़ेगा, जैसे इन ई पास मशीनों से कैसे उनको क्या कार्य करना है। उससे पहले पोषण ट्रैकर के सभी लाभार्थियों को पोषण ट्रैकर पर उनका मोबाइल नंबर भी वेरीफाई करना होगा। जैसे आप सब बहनों ने लाभार्थियों से या उनके अभिभावकों का आधार नंबर वेरीफाई किया है, same to same mobile number भी वेरीफाई कर लेना है। जब आप उस कार्य को कर लेंगे, और अगर ये मत सोचिए आपको नहीं करना है, वो आपको करना पड़ेगा। जितना अच्छा होगा, जितनी जल्दी से आप थोड़ा-थोड़ा करके करना शुरू कर दो, ताकि आपको कोई आगे बोझ ना बने। तो आज ही से करो या कल से करो, या जब आप अभी राशन वितरण करेंगी उसी टाइम पर लाभार्थियों से उनका मोबाइल नंबर ले लेना और मोबाइल नंबर को उनका वेरीफाई कर लेना, उसके बाद पोषाहार का वितरण कर लेना। तो इन चीज़ों को करो और बाकी आगे ई पास मशीनें भी आएंगी, वो सब चीज़ें आपको देखने को मिलेंगी। तो कैबिनेट बैठक से ये निर्णय साफ-साफ लिखा है, मंत्री परिषद ने उत्तर प्रदेश की बाल विकास परियोजनाओं में संचालित आंगनबाड़ी और मिनी आंगनबाड़ी केंद्रों पर अनुपूरक पुष्टाहार योजना के अंतर्गत पोषाहार वितरण में बायोमेट्रिक प्रणाली लागू किए जाने के लिए ई पास मशीनों की स्थापना और उनके संचालन के विषयक प्रस्ताव को स्वीकृति प्रदान कर दी है। इस तरह से ये पूरा आर्टिकल आया गवर्नमेंट ऑफ यूपी की तरफ से। वहीं इसके अलावा भी कुछ बातें निकल के आती हैं। इस मैटर को भेजा था अमित जी हैं बदायूं से और इंद्रवती हैं कासगंज से, उन्होंने ये वाला आर्टिकल भेजा कि किराने की दुकान पर बिक रहा निःशुल्क मिलने वाला रिफाइंड सोयाबीन तेल। अब इसको लेकर के आप देखते हैं ऐसे ही शिकायतें और ऐसे ही मामले आए दिन सामने आते थे और अभी भी आते हैं। अब ये कल भी आएंगे या नहीं आएंगे, यानी फ्यूचर में आएंगे या नहीं आएंगे, वो तो वक्त बताएगा। लेकिन यही सब चीज़ों को ध्यान में रखते हुए ही ये सारे फैसले, निर्णय, जो भी बदलाव हैं वो सब किए गए हैं पोषाहार वितरण में। अब ऐसे में आप देख रहे हैं स्थानीय तहसील क्षेत्र में आंगनबाड़ी केंद्र से निःशुल्क मिलने वाला पुष्टाहार और अन्य सामग्री के बिकने की चर्चा काफी दिनों से चल रही थी, लेकिन आज क्षेत्र में बलुआ गांव में स्थित एक किराने की दुकान से जो है रिफाइंड सोयाबीन तेल जो कि निःशुल्क मिलता है आंगनबाड़ी केंद्रों में, वो बिक्री होने का मामला प्रकाश में आया, जिसका वीडियो भी वायरल हो रहा। जानकारी होने पर बाल विकास पुष्टाहार विभाग में हड़कंप मच गया है। पोल खुलते ही विभाग के जिम्मेदार कार्रवाई करने की बात कर रहे हैं कि सोशल मीडिया पर एक वीडियो वायरल हुआ। अब वीडियो में बलुआ गांव के एक किराना दुकान पर बाल विकास पुष्टाहार विभाग द्वारा निःशुल्क वितरित होने वाले रिफाइंड सोयाबीन तेल पैकेट जो है बेचे जा रहे हैं। वीडियो में साफ दिख रहा है दुकान पर करीब 30 पैकेट मौजूद हैं। ग्रामीण सवाल उठा रहे हैं कि आंगनबाड़ी केंद्र से गर्भवती महिलाएं और बच्चों को निःशुल्क मिलने वाले पुष्टाहार सामग्री को अवैध रूप से किराना दुकान पर सीडीपीओ कृपा शंकर ने कहा है, यानी वहां पर दुकान पर बेचा जा रहा है, जिस मामले में सीडीपीओ कृपा शंकर ने कहा कि इसकी जानकारी नहीं है और जांच करके जिम्मेदार लोगों के खिलाफ कार्रवाई की जाएगी। तो फिलहाल मैं ये कहना चाहूंगा, काफी लोगों के अलग-अलग मत होंगे। कोई कहेगा लाभार्थी ही ले जा करके बेच रहा है। अब लेकिन एक बात समझ लीजिएगा, लाभार्थी जैसे मान लो यहाँ पर इतने बड़ी मात्रा में 30 पैकेट की बात कही जा रही है, तो 30-30 पैकेट एक लाभार्थी तो जाहिर सी बात है नहीं बेच पाएगा, इतना उसके पास नहीं है। अब ऐसा भी नहीं है कि पूरे एरिया के सभी लाभार्थी इकट्ठा पूरा पैकेट दुकान पर बेच देंगे जाकर के अपना, ऐसा भी संभव नहीं है क्योंकि हर कोई ये काम नहीं करेगा जाकर के। तो फिलहाल इतनी बड़ी मात्रा में बिकना कहीं ना कहीं तो गड़बड़ी को दर्शाते हैं। अब भले ये कार्यकर्ता के स्तर से हो या उनके भी ऊपर से कहीं अधिकारियों के स्तर से हुई हो, वो एक अलग बात है। अब उधर गांव के लोगों का भी कहना है कि पोषाहार या इस तरह की जो चीजें हैं वो उनको नहीं मिलती हैं, अवैध रूप से किराना की दुकानों में बेच दी जाती हैं, उसका खुलासा हुआ। तो संभवतः हो सब कुछ सकता है, पांचों उंगलियां जैसे बराबर नहीं है वैसे ही आपको हर बहनें भी बराबर नहीं मिलेंगी। आप सब वीडियो देख रही हैं, जुड़ी हैं, समझती हैं, तो आपको खुद पता होगा बहनों को कि आपके वहां पर ही आसपास सपोर्ट में या आपके ही तरह की जो बहनें होंगी कुछ जो ऐसा काम करती भी होंगी, तो चीज़ों को नकारा नहीं जा सकता पूर्णतया। इसीलिए मैं कह रहा हूं कि ध्यान देना, आप अपने स्तर से कोई भी कमियां, कोई भी तरह का ऐसा मामला ना करना जिसको लेकर के शर्मिंदगी उठानी पड़ जाए। वहीं डीएम ने 10 दिन के भीतर नई भर्ती करने के निर्देश दिए हैं। और एक ये भी मामला सामने आया, एक बहुत बड़ी कार्रवाई, एक बीसीएम और 32 आशा कार्यकर्ताएं बर्खास्त की गई हैं। आप सोच लीजिएगा, 32 आशाएं बर्खास्त करने का आप लोगों को ये भले ही छोटा मुद्दा नजर आता हो, लेकिन ये बहुत बड़ा मुद्दा है। 32 आशा जॉब अपनी खो चुकी। एक बार में एक ही जगह देवरिया जिले का यह मैटर है। और यहाँ पर आप देख लीजिएगा कि समीक्षा बैठक में खराब परफॉर्मेंस पर कार्रवाई की गई है। पिछली बैठक में डीएम ने मांगी थी सूची और एमओआईसी वगैरह ने दी, इस तरह से सब मैटर आया। फिलहाल मैं आपको बता दूं कि आशा कार्यकर्ताएं कैसे बर्खास्त की जाती हैं और यहां पर कैसे की गई। इन्होंने अपना जो कार्य है वो उनका कार्य ठीक नहीं मिला, या यूं कहें कि वो एक्टिव नहीं है अपने काम के प्रति, या यूं कहें कि उनका जो परफॉर्मेंस है, जो भी वो कार्य करती हैं वो उनका खराब रहा। खराब तभी रहेगा जब वो एक्टिव नहीं रहेंगी, कार्य जो उनको सौंपे गए हैं उनको नहीं कर पाएंगी, तभी परफॉर्मेंस खराब होगी और इसी क्रम में उनके ऊपर कार्रवाई कर दी गई है। अब देखिएगा यहां पर बताया और क्या गया है कि जो है खराब परफॉर्मेंस वाली आशाओं की सूची तलब किया। सूची में शामिल सभी आशाओं की सेवा समाप्त करते हुए 10 दिन के अंदर नई भर्ती करने का भी निर्देश दिया। इसमें सबसे अधिक मझगांवा से 5 आशा को बर्खास्त किया गया, वहीं पत्थरदेवा व महेन से 4-4, देसही देवरिया, भटनी और भाटपार रानी वगैरह से 3-3 और गैरी बाजार, भागलपुर व तरकुलवा से 2-2, रामपुर कारखाना, रुद्रपुर, भलुआनी, बनकटा, ऐसे बहुत सी जगह वहां से 1-1, इन सब की जो है सेवाएं समाप्त हो गई हैं। अब ये अपना जो कार्य है वो शायद समय से नहीं कर पा रही थी, इसीलिए ये सब गहरी नाराजगी जताई गई। इस पर जिलाधिकारी ने गहरी नाराजगी जताते हुए 26 जुलाई तक के जन्मे सभी बच्चों का जन्म प्रमाण पत्र बनाने का निर्देश दिया। इसमें लापरवाही बरते जाने पर कठोर कार्रवाई की चेतावनी दी। डीएम ने कार्य में आयुष्मान कार्ड बनाने में शिथिलता के चलते बीसीपीएम लार की सेवा समाप्त करने का भी निर्देश दिया। 16 सीएससी पर जो है कियास की स्थापना की जाएगी, ऐसे सब बातें निकल के आई। तो कुल मिलाकर के काम सही ना होना, परफॉर्मेंस सही ना होना और नौकरी बहनों ने खो दी। अब आप लोग सोचिएगा और अपने कार्यों के प्रति थोड़ा सजग रहिएगा, क्योंकि यहाँ पर एक्शन लेने में बिल्कुल भी अधिकारी हिचकिचाते नहीं है और ना ही यहाँ पर किसी भी तरह का हम सबका ऐसा कोई मैटर है कि हम सब लोग कोर्ट जाएं वहाँ से बहाल होकर के चले आएंगे, क्योंकि हम सब की जो नियुक्तियाँ हैं वो उस लेवल की नहीं है कि हमें बहुत से जो है अधिकार यहाँ पर मिलते हों। सरिता बहन है, बलरामपुर से आती हैं, जिन्होंने अपने वहाँ से एक आर्टिकल भेजा, पोषाहार वितरण में अब नहीं होगा घोलमाल, या घोलमाल कहो, घालमेल कहो, या आ, जो वो क्या कहते हैं ना कि कालाबाजारी कह लो, या जो भी हैं गड़बड़ कह लो, तो उस तरह के मैटर सामने नहीं आएंगे। वो क्यों? क्योंकि सबको लगता है, विभाग को लगता है, लोगों को भी लगता है इस समय कि जो ई पास मशीन का सिस्टम जिसको मंजूरी दी गई है, कल मंगलवार को कैबिनेट में प्रस्ताव पास हो गया है, इसके होने से सब कुछ थम जाएगा, घालमेल नहीं होगा पोषाहार वितरण में। तो देखते हैं भविष्य में ये होगा कि नहीं होगा। ऐसे कई बार संकेत आए। जब पोषण ट्रैकर आया था तो बोला गया पोषण ट्रैकर में फीड किया जाएगा तब पोषाहार का घालमेल नहीं होगा, लेकिन क्या वो थमा?
अभी भी सिचुएशन पहले जो है हंड्रेड परसेंट आप नहीं कह सकते सब कुछ सही चल रहा है। देखो, मानने वाले माने, ना मानने वाले ना माने, जो कड़वा सत्य है वो यही है। लेकिन मैं यही कहना चाहूँगा कि इसमें सारा दोष कार्यकर्ताओं का भी नहीं है। उच्चाधिकारी, बीच में लोगों की दखलंदाजी, इन सब के चलते हंड्रेड परसेंट पोषाहार भी कार्यकर्ताओं को रिसीव नहीं कराया जाता, तो वितरण वो हंड्रेड परसेंट कहाँ से कर पाएंगी। तो समस्याएं कई तरह से हैं, बस समझना आप सबको है, हमको भी है कि क्या-क्या सिचुएशन है और उस हिसाब से ये चीज़ें हैं। लेकिन सोशल मीडिया, मीडिया लोग जो हैं वो एक ही पहलू को देखते हैं। जैसे आज ई ई मशीन का क्रेज चल रहा है, ट्रेंड में है ये मुद्दा, तो वो कुछ दिन यही चलेगा। जब ये बातें आम हो जाएंगी, ई मशीन में भी सब सिस्टम पूरा बन जाएगा, तो वहाँ पर भी स्थितियाँ फिर धीरे-धीरे वैसे रहेंगी, फिर कोई नया जो है प्रोसेस शुरू होगा, फिर बदलाव होंगे। तो बदलाव तो होते ही रहते हैं, हर तरीके से होते हैं, ये आप सब बेहतर ढंग से समझते हैं। अब हर आंगनबाड़ी केंद्र पर लगेंगी ई पास मशीन, कैबिनेट ने इसकी मंजूरी दे दी है। इसको लेकर के अखबार में एक ये आर्टिकल आया। अब इसके लिए Uttar Pradesh development system corporation, जिसको यूपी डेस्को बोलते हैं, एक कार्यदायी संस्था नामित इनको वहां पर किया गया है। अब यही अपना आगे का देखेंगे इस संबंध में। तो देखो भाई, कब तक ई पास मशीनें आती हैं और कब तक इस जो है बदलाव के साथ में ये वितरण प्रक्रिया हो पाती है। फिलहाल आप लोगों को अपने पोषण ट्रैकर पर नंबर जो है वेरीफाई कर लेने हैं। ये कार्य प्राथमिकता से हर जिले में कराया जा रहा है। तारा सिंह बहन रायबरेली से, उन्होंने अपने यहाँ से एक ये गुमशुदा लड़का है अभिनव सिंह पुत्र श्रीमती सुमन सिंह और लापता है, कक्षा सात का छात्र है, घर नहीं आया है और रायबरेली ब्लॉक राही का ये मामला है। मोबाइल नंबर दिया है, सूचना इस नंबर पर भेज सकते हैं अगर किसी को कहीं मिलता है, nine nine five six two six zero zero one zero. आगे सुनीता बहन मेरठ से, उन्होंने एक लापता के बारे में सूचना भेजी है, कार्तिक शर्मा उर्फ चिंटू पुत्र दीपक शर्मा। अब यहाँ पर ये भी लापता चल रहे हैं और इनका भी ये 19 अगस्त से जो है लापता हैं और इनका कहना है कि Durgapuram colony Ram public school के पीछे गढ़ रोड में और मेरठ में वगैरह ये इस तरह से दोपहर कोचिंग के लिए गए थे, वहाँ से निकले और उसके बाद लापता चल रहे हैं। तो भैया इनका भी किसी को अगर दिखते हैं तो बता देना। 19 से ये लापता है कार्तिक शर्मा और चिंटू, और बाकी नंबर वंबर इसमें पड़ा नहीं है। और इन्होंने कहा सुधांशु भैया नमस्ते, ये हमारा भतीजा है और ये 19 तारीख से लापता है, कृपया चैनल पर दिखाएं। बिल्कुल, तो अगर किसी को दिखते हैं तो भाई सूचना भेज सकते हैं। और ये देखो कोई छोटे बच्चे तो हैं नहीं, सब कुछ है ठीक ठाक हैं। अब ऐसे में कहीं भी होंगे, इतना तो उनको भी समझ है हम घर कहाँ है, कहाँ जाना है, कहाँ नहीं जाना है, तो ये स-, ये बातें हैं। और बाकी आप पुलिस में भी रिपोर्ट लिखा दीजिएगा, वो अपने स्तर से देखेंगे। मीना राठौर हैं, कासगंज से आती हैं और बहन ने कहा है सुधांशु भैया मेरी लड़की का यूपी यूपीएससी उन्होंने लिखा हुआ, यूपीएससी में सिलेक्शन हो गया है, पहली पोस्ट नागपुर में हुई है। मीना राठौर बहन, बहुत बहुत शुभकामनाएं ऑल इंडिया परिवार की तरफ से। ऐसे ही आगे बढ़ते रहो और बहनों का, ऑल इंडिया परिवार का, सबका नाम रोशन करते रहो। साथ ही साथ ले चलते हैं आगे और भी आपको कुछ बताते हैं। ये इंद्रावती बहन है कासगंज से, इन्होंने अपने यहाँ से एक मामला भेजा है। अब सफाई कर्मियों की भी लगेगी ऑनलाइन हाजिरी। अमर उजाला में एक ये आर्टिकल आया, तो देखिएगा सख्ती कैसे बरती जा रही है और ड्यूटी को लेकर के काफ़ी आप देख रहे हैं कि इस तरह से प्रयास हो रहे हैं। प्रदेश की सत्तावन हजार से अधिक ग्राम पंचायतों में कार्य करने वाले एक लाख आठ हजार से अधिक सफाई कर्मियों की भी अब ऑनलाइन उपस्थिति दर्ज करनी होगी। तो आप देख रहे हैं कि यहाँ पर इस तरह से बातें निकल के आ रही हैं, तो ये लोग भी अपना ऑनलाइन उपस्थिति दर्ज करेंगे। तो इसीलिए मैं कह रहा हूं, और स्कूलों में भी आप देखते हैं ऑनलाइन हाजिरी को लेकर के बातें निकल के आती हैं। आप पोषाहार वितरण में भी आप देख रहे हैं बायोमेट्रिक सिस्टम आ रहा, ई पास मशीनें आ रही, तो बहुत से बदलाव हैं। समय के साथ में आपको चीज़ें एक्सेप्ट करनी पड़ेंगी और बाकी मर्जी आपकी है। जानकारी देना, समझाना हमारा कर्तव्य है। समय समय पर आप उन चीज़ों से अवगत रहें, एडवांस में पहले से तैयार रहें। इसी उम्मीद के साथ में ऑल इंडिया आपकी मदद में। बाकी भाइयों बहनों, आपको कल सुबह के वीडियो में हम मिलते हैं।